नमस्कार दोस्तों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इसमें मैं बात करने वाला हूं राजनीति के राज के बारे में, और ऐसे बहुत सारे राजों के बारे में बात आज करेंगे और खुलासा करेंगे, पर्दे के पीछे की राजनीति के बारे में बात करेंगे। मुझसे बहुत सारे लोग सवाल पूछते हैं, डाउट क्लियर करना चाहते हैं, बहुत सारी चीज़ें जानना चाहते हैं, डायरेक्टली इनडायरेक्टली वो एक चा, चाहते हैं कि मैं पर्दे के पीछे की राजनीति बताऊं, वो बातें बताऊं जो राजनीति में उनसे छुपा करके रखी गई हैं। तो मुझे लगा एक सीरीज तैयार करनी चाहिए और एक सीरीज इसमें पांच छह वीडियोस लगभग सीरीज में रहेंगी, जिसमें मैं बात करने वाला हूं राजनीति के राज के बारे में। हर सीरीज में, हर वीडियो में चार पांच राज बताने की कोशिश करूंगा, जितने मैं बता सकता हूं, क्योंकि देखिए मेरी भी मर्यादा है, मैं भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो पब्लिक डोमेन में रखने से पहले मुझे भी सोचना पड़ता है, कहीं ऐसा ना ना हो जाए कि कल को उसका दुरुपयोग हो जाए या उसका आ, किसी व्यक्ति को नुकसान ना हो जाए, किसी नेता को नुकसान ना हो जाए। बट फिर भी मैं कोशिश करूंगा कुछ राज बताऊं। सबसे पहला राज जिस पे मैं बात करने वाला हूं, राजनेता सफलता प्राप्त करने के, राजनीति में सफलता प्राप्त करने के गलत रास्ते या गलत मार्ग दूसरों को बताते हैं। जी हाँ, ये राज की बात है, ये कोई राजनेता आपको नहीं बताएगा। और ये आप तय करिए, कभी किसी सांसद के साथ, विधायक के साथ आ, मीटिंग तय करिए और उनको बोलिए, सीधा एक सवाल पूछिए कि आप यहां तक कैसे पहुंचे, मुझे वो बता दीजिए। आप ये बता दीजिए कि आपने राजनीति में सफलता कैसे प्राप्त की, और मैं गारंटी दे रहा हूं वो आपको सही सलाह नहीं देगा, वो आपको उल्टी सीधी सलाह देगा, गलत सलाह देगा, गलत रास्ते बताएगा, लेकिन कभी सही मार्ग नहीं बताएगा। वो वहां तक पहुंचा इसके बारे में बिल्कुल जानकारी नहीं देगा। और यकीन ना हो मेरी बात पर तो किसी भी सफल राजनेता से पूछ लीजिएगा। कई लोग कहेंगे मेरा तो भाग्य की वजह से मैं यहां पहुंच गया, कई लोग कहेंगे नहीं मेरी पार्टी संगठन ने मुझे जो दायित्व दिया मैं वो निभाता रहा, मैं पार्टी का वफादार बना रहा। कई लोग कहेंगे मैंने बहुत मेहनत की, 10-15 वर्ष संगठन को दिए, 10-15 वर्ष नीचे स्तर पर राजनीति की, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता मैं 20 वर्ष में, 25 वर्ष में सांसद, विधायक या मंत्री बना। कभी वो नहीं बताएगा कि एक्चुअल में उसने क्या किया है राजनीति में सफलता प्राप्त करने के करने के लिए और जहां तक पहुंचा वहां तक पहुंचने के लिए। और कई लोग तो बिल्कुल ही गलत सलाह देना शुरू कर देते हैं। जो राजनीति में सफल है वो उनकी बात कर रहा हूं, वो लोग सांसद हो सकते हैं, विधायक हो सकते हैं, मंत्री हो सकते हैं, राष्ट्रीय स्तर, प्रदेश स्तर की राजनीति में हो सकते हैं। जिन्हें आप सफल मानते हैं उनसे जब आप पूछेंगे तो कहेंगे नहीं भाई राजनीति में शुरुआत नीचे से करिए, और गलत एग्जाम्पल देते हैं। पहले टेंथ पास करिए, फिर ट्वेल्थ करेंगे, फिर ग्रेजुएशन करेंगे, तो दसवीं के बाद ही तो बारहवीं करनी है ना, बारहवीं के बाद ही तो ग्रेजुएशन होगी ना। और ऐसा कोई व्यक्ति आपको नहीं मिलेगा जिसने बारहवीं कर लिया और दसवीं ना करी, ऐसे संभव नहीं है। लेकिन राजनीति में वो आपको एग्जाम्पल क्या देंगे, पहले ग्राम प्रधान बनिए, जिला पंचायत सदस्य लड़िए, चेयरमैन का चुनाव लड़िए, कॉर्पोरेटर का चुनाव लड़िए, फिर उसके बाद जाकर के आहिस्ता आहिस्ता विधायक या सांसद के रूप में तैयार हुई अपने आप को तैयार करिए। और राजनीति में क्या, राजनीति में ये ये जो बताई गई बात है ये बिल्कुल गलत है। ऐसे बहुत सारे राजनेता मिलेंगे जो सांसद हैं लेकिन वो कभी जिला पंचायत सदस्य नहीं रहे, वो कभी विधायक नहीं रहे। कई लोग ऐसे विधायक हैं जो कभी कॉर्पोरेटर नहीं रहे हैं, कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने ग्राम प्रधान का, त्रिस्तरीय पंचायत इलेक्शन का चुनाव ही नहीं लड़ा, तो वो कैसे सफल हो गए? क्योंकि राजनीति में सफलता के मार्ग अलग अलग होते हैं। विधायक के लिए अलग तैयारी करनी है, सांसद के लिए अलग स्तर की तैयारी करनी है, कॉर्पोरेटर लेवल पर तैयारी अलग है, जिला पंचायत पर अलग है, बीडीसी मेंबर के लिए अलग है, चेयरमैन के लिए अलग है। ये बातें वो नहीं बताते।
वो क्या कहते हैं, नीचे नीचे आहिस्ता आहिस्ता चलिए। और होगा क्या, यदि आप काबिल हैं तो कई बार आप सांसद के लेवल पर या विधायक लेवल पर चुनाव लड़ने की काबिलियत रखते हैं, लेकिन यदि आपको नीचे कॉर्पोरेटर लेवल पर या जिला पंचायत पर या बीडीसी मेंबर या चेयरमैन पर चुनाव लड़ाया जाएगा, पूरी पूरी संभावना आप वहां हार जाएंगे, क्योंकि आपकी रणनीति, आपके जो विचार थे, आपके जो थॉट प्रोसेस थे, आपकी जिस हिसाब से काम करना था, आपकी जो काबिलियत थी वो बड़े स्तर के लिए थी। तो बड़े स्तर पर जो व्यक्ति काम कर सकता था, काबिलियत थी, यकीनन वो नीचे स्तर पर सफल होगा जरूरी नहीं है, और अक्सर सफल नहीं होगा। जहां सुई का काम है वहां सुई काम करेगी, जहां तलवार का काम है वहां तलवार काम करेगी। तो राजनीति का एक बड़ा राज ये है कि राजनेता हमेशा गलत रास्ते बताते हैं, सही रास्ते नहीं बताते हैं। खासकर से राजनीति में सफलता प्राप्त करने तो बिल्कुल भी नहीं बताते हैं। दूसरा राजनीति का एक और राज, पैसा चाहिए। हर कोई कहता है चुनाव में पैसा लगता है, राजनीति के लिए पैसा चाहिए। अगर आप चुनाव लड़ेंगे तो चुनाव लड़ने की पॉलिटिक्स में भी पैसा चाहिए, अगर आप बैकएंड पर हैं तब भी पैसा चाहिए। तो आखिर पैसे की व्यवस्था करते कैसे राजनेता? जो सफल राजनेता वो पैसे की व्यवस्था कैसे करते हैं वो कभी आपको नहीं बताएंगे। मैं बताने की कोशिश करता हूं, क्योंकि मेरा काम सिर्फ राज बताना नहीं है, राज के साथ साथ वो रणनीतियां भी बताना है, पर्दे के पीछे काम कैसे होता है वो भी बताना है। कैसे पैसे की व्यवस्था करते हैं राजनेता। जब राजनेता चुनाव लड़ रहे होते हैं या चुनाव नहीं भी लड़ रहे होते, राजनीति में होते हैं, वो सबसे पहले अपने आप को, अपनी टीम को स्टैब्लिश करने का काम करते हैं। ऐसे लोगों को साथ रखते हैं जो आर्थिक रूप से थोड़े संपन्न और जो उन पर दांव खेल सके। और अगर ऐसे लोग नहीं मिलते हैं तो अपने बिजनेस को, अपने काम को ऑटो पायलट मोड पर डालते हैं, जिससे कि जब वो राजनीति करें तो उनका काम धंधा चलता रहे, उनके घर का खर्चा चलता रहे और वहां से इतना पैसा आ जाए कि वो राजनीति में सफलता प्राप्त कर सकें। अब मेरी बात मत मानिए, आप सफल राजनेताओं को करीब से देखिए, थोड़ा सा राजनीति में जा रहे हैं, थोड़ी सी मेहनत करिए। सफल राजनेताओं को, जो सांसद है, आज विधायक है, मंत्री है, केंद्र में राज्य स्तर पर संगठन की कोई जिम्मेदारी है उसके पास बड़ी पार्टी में, देखिए वो करता क्या है, उसके घर का खर्चा कैसे चलता है, उसका परिवार कैसे क्या क्या काम कर रहा है, किस किस बिजनेस में इन्वॉल्व है। और आप हैरान होंगे, उनके ज़्यादातर बिजनेस ऑटो पायलट मोड पर है। उनका शेयर होता है किसी स्कूल में, किसी यूनिवर्सिटी में, उनका कोई पेट्रोल पंप चल रहा होता है, उनके कोई ठेके चल रहे होते हैं शराब के या बाकी चीज़ों के, उनका बिजनेस चल रहा होता है, कंपनियां चल रही होती हैं, शुगर मिल कई नेताओं की चल रही है, कई नेताओं का सीमेंट की फैक्ट्रियां चल रही हैं, कई नेताओं का और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चल रही हैं, कई नेताओं के बड़ी बड़ी कंपनियों में शेयर्स हैं, कई नेताओं ने शेयर मार्केट में बहुत पैसा इन्वेस्ट कर रखा है और वहां से अच्छी खासी उनको रिटर्न आ रही है। कई लोग प्रॉपर्टी में बहुत इन्वेस्ट कर चुके हैं और वहां से उनको रिटर्न आ रहा है। उनके पास कमाई के मल्टीपल साधन होते हैं। और मैं एक और बात बोलूंगा, कई लोगों को शायद ये अजीब लगे लेकिन ये सच्चाई है, ज्यादातर राजनेता करप्शन नहीं करते हैं शुरुआत में, बल्कि अपनी जेब का पैसा लगा करके राजनीति करते हैं। बाद में जब वो सफल हो जाते हैं तो उनका उद्देश्य उस पैसे को कमाना हो जाता है, यानी पैसे से सत्ता प्राप्त करना और फिर सत्ता से और पैसा इकट्ठा करना और फिर उस पैसे से और सत्ता प्राप्त करना, और फिर ये साइकिल आ जाती है, सत्ता से पैसा, पैसा से सत्ता। लेकिन शुरुआत में या तो उनके अपने लोग उन पर दाव खेलते हैं या वो अपना पैसा ही लगाते हैं, क्योंकि शुरुआत में कोई दाव नहीं खेलता है। तो राजनीति का ये राज भी कोई नहीं बताएगा। और राजनेता क्या बोलेंगे, हमें तो पैसे की जरूरत ही नहीं पड़ती।
हमारे तो कार्यकर्ता हैं, हमारी तो पार्टी मदद कर देती है, संगठन मदद कर देता है, कोई मदद नहीं करता साहब। और मदद उनकी की जाती है जो संपन्न होते हैं, गरीब की कोई मदद नहीं करता है। तो ज़्यादातर राजनेता करोड़पति अरबपति क्यों है? इसलिए ही है क्योंकि उन्होंने या तो अपने बिजनेस को एस्टेब्लिश किया, या जो लोग पैसे वाले नहीं है तो उनके साथ ऐसे लोग लग गए जो पैसे वाले थे। मान लीजिए कोई राजनेता हो सकता है खुद कुछ ना करता हो, उसके परिवार के लोग बिजनेस करते हैं, उसके चाचा ताऊ, उसका भाई, उसके रिश्तेदार, उसके कज़न, उसके दोस्त यार, उनका बिजनेस उसमें वो शेयर हो, उसका इन्वॉल्वमेंट हो। और शेयर से पैसे का नहीं, सिर्फ नाम का भी शेयर होता है कि 10% विधायक के नाम का डाल दो, 10% सांसद के नाम का डाल दो, ताकि कोई भी गलत काम भी करोगे तो कोई पुलिस वाला परेशान नहीं करेगा, कोई दूसरा व्यक्ति परेशान नहीं करेगा, क्योंकि सांसद विधायक का नाम जुड़ गया, मंत्री जी का नाम जुड़ गया है। इससे ज़्यादा आगे नहीं खुल के बात कर सकता, कभी जब पर्सनली बैठेंगे तो बात करें, क्योंकि ये वीडियो दुनिया के 70 से ज़्यादा देशों में सुना जाता हूँ और हर तरह के लोग सुनते हैं, तो ज़्यादा राज खोलना भी अच्छा नहीं है। बट हाँ, पैसे की व्यवस्था कैसे करते हैं मैंने थोड़ा बताने की कोशिश की। एक और चीज़, जैसे मैंने कहा कि वो लोगों को जोड़ते हैं, तो लोगों को जोड़ते कैसे हैं और किस तरह के लोगों को जोड़ते हैं राजनेता, ये पर्दे के पीछे की बात होती है, ये नहीं बताता कोई, मैं बताने की कोशिश करता हूं। जैसे मैंने कहा कि एक तो जो लोग मजबूत हों आर्थिक रूप से या फिर शारीरिक रूप से, धन बल बाहुबल, ये दोनों चीज़ों की मजबूती देखते हैं और ऐसे लोगों को अपने साथ रखने की कोशिश करते हैं। और मज़े की बात है, कई लोगों को लगता है नेता अपने साथ काबिल लोगों को ज़्यादा रखना पसंद करते हैं, मैं तो काबिल हूँ, मैं नेता की टीम में होना चाहिए हूँ। नहीं, ये उल्टा है बिल्कुल। नेता काबिलियत की बजाय चापलूसी पर ज़्यादा विश्वास करते हैं, उन्हें ज़्यादा चापलूस लोग चाहिए जो उनकी हाँ में हाँ मिला सकें। और हम भी सिखाते हैं राजनीति में, जब आपको अपनी टीम बिल्ड करनी हो तो काबिलियत और वफादारी में से एक को चुनना हो तो वफादारी चुन लेना, क्योंकि काबिल व्यक्ति तो पेड भी मिल जाएगा, पैसे देकर के भी काबिलियत को लिया जा सकता है। बहुत सारी कंपनियां हैं, बहुत सारे लोग हैं जो पेड सर्विस प्रोवाइड करते हैं। तो राजनेता क्या करते हैं, राजनेता देखते हैं जो व्यक्ति आर्थिक रूप से संपन्न हो, शारीरिक रूप से मजबूत हो, या जो व्यक्ति बहुत ज्यादा वफादार हो, इस तरह के लोगों को अपने साथ रखा जाता है। इसलिए ज्यादातर राजनेताओं की टीम में कौन लोग मिलेंगे? उनका भाई मिलेगा, उनके कज़न मिलेंगे, उनके रिलेटिव्स मिलेंगे, उनका कोई पुराना यार दोस्त मिलेगा, उनके कोई ऐसे लोग मिलेंगे जो उनके अड़ोसी पड़ोसी रहे हो, उनके ऐसे लोग मिलेंगे जो स्कूल कॉलेज में उनके साथ पढ़ते हो, ऐसे लोग रहेंगे जिनके ऊपर उनका एहसान रहा हो या जिन पर उन्हें पूरा भरोसा हो। और आप जाइए, आप कोशिश करिए उनकी कोर टीम में जाने की, आप कोशिश करिए उनके साथ खास लोगों से मिलने की, खास लोगों के साथ जुड़ने की या उनका खास बनने की, बहुत समय लग जाएगा साहब। बहुत सारे ना जाने किस किस रूप में आपको ऑब्जर्व करेंगे, क्या क्या चीज़ें देखेंगे, उसके बाद भी हो सकता है वो अपनी टीम में ना रखें, क्योंकि जो खास टीम होती है राजनेता की, वो कई बार पता ही नहीं होती लोगों को राजनेता की खास टीम है कौन सी। कई बार तो टीम के जो मेंबर होते हैं उन्हें भी नहीं पता होता कि मेरे अलावा कौन-कौन और लोग हैं जो इनकी खास टीम में हैं, क्योंकि उन्हें कभी आपस में मीटिंग करने के लिए मीटिंग करने के लिए बुलाया नहीं जाता या कभी आपस में एक साथ नहीं देखा जाता है उनको, और देखा भी जाता है तो बताया नहीं जाता है कि ये मेरी खास है। हर एक कोई नेता ही बोलता है मेरा खास है, खास है, तो उन्हें लगता है कि हज़ार दो हज़ार लोग हैं, अब उनमें से कौन सबसे ज़्यादा खास है पता ही नहीं चल पाएगा। तो मैंने कहा कि काबिलियत होनी चाहिए, काबिलियत वफादारी होनी चाहिए और काबिलियत और वफादारी में से एक को चुनना हो तो वफादारी को चुनेंगे। आर्थिक रूप से संपन्न लोग होने चाहिए, शारीरिक रूप से मजबूत होने चाहिए, जिनके पास टीम हो जो आपके लिए लड़ सकती हो, आपके लिए खड़े हो सकते हो। राजनेता जनरली ऐसे लोगों को अपने साथ रखते हैं। अब कैसे जोड़ते हैं उनको, ये भी वैसे तो राज की बात है, लेकिन बिना स्वार्थ के कोई जुड़ता नहीं है साहब। अब स्वार्थ किसी का प्रेम भी स्वार्थ हो सकता है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सगा भाई है तो स्वार्थ में जुड़ेगा, प्रेम भी हो सकता है, अपनापन हो सकता है, लेकिन स्वार्थ होगा, क्योंकि आचार्य चाणक्य ने कहा कि बिना लालच इस धरती पर कोई संबंध नहीं है, और यदि कोई कहे मेरा कोई लालच नहीं है तो समझ लेना कोई बड़े वाला लालच है। तो बिना लालच संबंध नहीं है, लेकिन लालच क्या है वो देखना पड़ता है, और म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती है। तुम मेरी सपोर्ट करोगे, मैं तुम्हारा सपोर्ट करूंगा, तुम पैसे से बाहु पैसे से बाहुबल से मजबूत हो तो मेरा साथ दोगे, तो कल को जब मैं बन जाऊंगा सांसद या विधायक तो मैं आपके लिए भी मदद करूंगा। और ये एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, कोई रिटर्न एग्रीमेंट नहीं होता, बट एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग रहती है। और अलग अलग तरह के लोगों को अलग अलग तरह से इंप्रेस करना, अलग अलग तरीके से जोड़ना पड़ता है। कोई प्रेम से जुड़ेगा, कोई पैसे की वजह से जुड़ेगा, कोई अपने उद्देश्य की वजह से जुड़ेगा, किसी साथ किसी ने अहित कर दिया है और वो फाइनेंशियली तो मजबूत है लेकिन वैसे मजबूत नहीं है, वो दिलेर नहीं है उतना, नेताजी उसको साथ रख लेंगे, ठीक है तुम्हारी आवाज़ हम उठाएंगे, तुम्हारे हक की आवाज़ हम उठाने के लिए तैयार हैं। तो इस तरह के लोगों को इस तरह से भी जोड़ा जाता है। और भी बहुत सारे तरीके हैं लोगों को जोड़ने के, तो कभी ट्रेनिंग में बात करेंगे, बट मैंने एक राज और बताया आपको। एक और राज, पहला चुनाव बहुत सोच समझ कर लड़ते हैं सफल राजनेता। जी हाँ, आपने देखा होगा जो सफल राजनेता होते हैं, जिन्होंने राजनीति में सफलता प्राप्त की होती है, वो पहला चुनाव बहुत रणनीति के साथ, बहुत समीकरण को देखने के बाद लड़ते हैं। और कई बार अगर उन्हें लगे कि समीकरण फेवर में नहीं है, लगे उनकी रणनीति ठीक नहीं होगी अभी, या अभी उनकी स्थिति ठीक नहीं है, अभी वो आर्थिक रूप से उतने सक्षम नहीं है, अभी उनका बिजनेस ऑटो पायलट मोड पर नहीं है, उनके पास ऐसे लोग नहीं है जो उनका समर्थन कर दें, उन्हें चाहे भले ही पार्टी कह रही हो, वो पीछे हट जाते हैं, वो चुनाव नहीं लड़ते हैं। तभी आपने देखा होगा लोग जब सांसद या विधायक का चुनाव लड़ने जा रहे होते हैं, 10, 15, 20 वर्ष कई बार राजनीति में गुजार चुके होते हैं, उसके बाद जाकर के चुनाव लड़ते हैं, क्योंकि पहला चुनाव बहुत सोच समझ कर लड़ा जाता है। और यहीं जब वो स्टैब्लिश हो जाते हैं, अपने बच्चों को पहला चुनाव जल्दी लड़वाना पसंद करते हैं, और लड़वाना भी चाहिए ताकि उनके बच्चे का नाम होना शुरू हो जाए। यानी अगर आपका कोई पॉलिटिकल फैमिली बैकग्राउंड नहीं है तो आपको पहला चुनाव बहुत सोच समझ कर लड़ना है, और यदि पॉलिटिकल बैकग्राउंड है तो पहला चुनाव जल्दी लड़ा जाएगा। अब पॉलिटिकल बैकग्राउंड कैसा, किस तरह का, यदि सांसद के पुत्र पुत्री हैं तो क्या करना है, विधायक के पुत्र पुत्री हैं तो क्या करना है, केवल राजनीति में कोई व्यक्ति सक्रिय रहा है उसके परिवार से है तो क्या करना है, यदि कोई राजनीति में बिल्कुल भी नहीं रहा है, पहली जनरेशन आप पॉलिटिशियंस हैं तो फर्स्ट जनरेशन पॉलिटिशियंस को क्या क्या दिक्कतें आएंगी, कितनी तैयारी कर लेनी चाहिए, वो हर एक की इंडिविजुअल सिचुएशन पर डिपेंड करता है। बट हाँ, ये राजनीति का राज है जो कोई नहीं बताएगा आपको सफल राजनेता कि उन्होंने पहला चुनाव बहुत तैयारी के साथ लड़ा। पहली बार जब वो राजनीति में उतरे तो बहुत सोच समझ करके उतरे। एक और राज जो राजनेताओं की टीम के बारे में, वो टीम बनाने पर बहुत ज़्यादा ज़ोर देते हैं। हमें लगेगा, आपको लगेगा, राजनेता अपना ज़्यादा समय क्षेत्र में, जनता के साथ घुलने मिलने में, पार्टी के कामों में बिता रहे हैं, बट उनकी रडार हमेशा चालू रहती है। एक रडार हमेशा ध्यान में रहती है कि किस व्यक्ति को टीम में लिया जाना है, किस व्यक्ति को टीम से हटाना है। और ये रेगुलर आना जाना लगा रहता है। उनकी टीम में कुछ नए लोग ऐड होते रहते हैं, पुराने लोग जाते रहते हैं, और इसीलिए वो राजनीति में स्टैब्लिश रहते हैं। कई लोग आपको दिखता है, सांसद है, कितनी योजनाओं से, चार योजनाओं से, विधायक है कोई व्यक्ति, कितनी बार से, पांच योजनाओं से। अब 25 साल से अगर कोई व्यक्ति विधायक है तो ये संभव ही नहीं है कि 25 साल पहले जब पहली बार वो विधायक बनाओ सभी लोग उसकी टीम में हो। पहली बार में कुछ लोग होंगे, पहली बार के बाद कुछ लोग चले गए होंगे, लेकिन विधायक बनने के बाद कुछ नए लोग आ गए होंगे, फिर दूसरी बार में कुछ लोग चले गए होंगे, कुछ नए आ गए होंगे, कुछ पुराने रह जाएंगे, पाँच दस परसेंट पुराने रह जाएंगे, पाँच दस परसेंट नए हो जाएंगे, और कुछ आते जाते आने जाने वाले हैं, क्योंकि वो अपनी टीम पर बहुत मेहनत करते हैं। उनका सारा फोकस हर समय इस पर रहता है कि उनकी टीम मजबूत बने, उनकी टीम का व्यक्ति कोई टूटे नहीं। अगर कोई टूट रहा होता है तो उन्हें पहले ही पता चल जाता है, क्योंकि वो गुप्तचर भी रखते हैं। जी हाँ, हर व्यक्ति के ऊपर निगरानी रखी जा रही होती है, उसकी सोशल मीडिया पर निगरानी रखी जा रही होती है, वो किससे बात कर रहा है, कहाँ जा रहा है, क्या बात कर रहा है। कई बार तो मैंने यहाँ तक देखा है सांसद और विधायक अपने खास लोगों की फोन टैपिंग तक कराते हैं, जासूसी कराते हैं, जासूस रखते हैं वो। और जो सही है, जो टीम का वफादार व्यक्ति है, जो सांसद विधायक का ईमानदार व्यक्ति है, जिस पर उसको पूरा भरोसा और उसे सांसद पर पूरा भरोसा है, तो उसकी दस बार इंक्वायरी कराओ, रिजल्ट पॉजिटिव ही आता है। और टीम के लोगों को भी पता होता है कि बारी जो खास टीम के लोगों ने ये बात पता होती है, लेकिन वो ये बात कभी कभी किसी को नहीं बताते, कभी डिस्क्लोज नहीं करते। और आप पता कर लीजिए किसी सांसद से, विधायक से कि हमें, मुझे पता चला आप अपनी टीम पर बहुत निगाह रखते हैं, आप टीम की बहुत केयर करते हैं, एक एक व्यक्ति पर निगाह रखते हैं, टीम बिल्ड करने पर बहुत फोकस करते हैं। नहीं नहीं, मतलब ही नहीं है, मैं तो टीम पे फोकस ही नहीं करता हूं, मुझे क्या जरूरत पड़ी टीम की, आप सब मेरे लिए खास है, मेरे क्षेत्र की जनता के हर जनता क्षेत्र का हर व्यक्ति मेरे मेरे लिए खास है, कोई भी मेरे यहाँ आ सकता है, कोई भी मेरे साथ जुड़ सकता है, मैं तो जैसा अंदर हूं वैसा बाहर हूं। ये सब बातें बोलने के लिए हैं। असलियत सच्चाई ये है कि वो अपनी टीम पर बहुत मेहनत करते हैं, टीम को स्टैब्लिश करते हैं, टीम के लिए नए लोगों को ढूंढने का काम, पुराने लोगों को फिल्टर करने का काम रेगुलरली चलता रहता है। तो मैंने कोशिश की चार पांच राज इस वीडियो में बताने की। आगे इसी सीरीज को कंटिन्यू करेंगे और चार पांच वीडियो जैसे मैंने कहा बनाएंगे और हर एक में चार पांच राज जरूर बताए जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, आगे किसी और विषय पर बात करेंगे। आपके मन में कोई डाउट हो, कोई सवाल हो, कोई कुछ पूछना चाहे तो व्हाट्सएप नीचे कमेंट बॉक्स में अपना मैसेज लिख सकते हैं। कोई जानकारी लेना चाहे जानकारी ले सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन आएंगे तो मेरा फोन नंबर मिल जाएगा, आप डायरेक्ट मुझसे बात भी कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।